स्वागत है आपका हमारे चैनल पस्क्रीमिंग स्टोरीज में तो आज का एपिसेड शुरू करते हैं के सामने अभी भी केशव राय का जाग उगलता चहरा घुम रहा था ना चाहते हुए भी बार बार उसकी आखें उसके मन और उसके ख्यालों में केशव राय ही आ रहा था जिससे बचने के लिए वो शावर लेने चला क्या शावर के नीचे खड़े युक पर पानी की फोहार देजी से पढ़ रही थी और उसका अंतरमन उसे जख जो रहा था देखो क्या से क्या बन चुके हो तो एक कातिल एक ऐसा कातिल जिससे बस अपनी जिंदगे की परवा है क्या सिर्फ एक खुद की जान बचाने के लिए दोसरों की जान लेना सही है तो कौन सा केशव राय को स्वर्ग जाने वाला था उसकी जगह तो सिर्फ नर्क में थी उसे वही जाना था बस फर्क इतना सा है कि मैंने उसे थोड़ा जल्दी वहां भेज दिया कौन कहां जाएगा इसका फैसला करने वाले तुम कौन हो क्या तुम कोई भगवान हो नहीं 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 मैं कोई भग ये करना ही होगा चीकता हुए योग बात्रोम से बाहार निकल गया और वहां से निकल कर सीधा अपने कमरे में चला गया कमरे में पहुंच कर उसने अपना नाइट सूट पहना और अलमारी से बोतल निकाल कर शराप के घूंट भड़ने लगा यूही पीते पीते आखिर कार वो बिस्तर के कोने में लुड़क कर सो गया और रात खामोशी से बुसरने लगी अगले दिन सुभा युग की कार शेहर के बड़े मॉल के सामने आकर रुकी तुम चलो मैं कार पारकिंग में लगा कर आता हूँ हा में सिरहिदाती हुई निकिता कार से निकली और मॉल की केट पर उसका इंतिजार करने लगी करीब पाँच मिनट बाद यूग वहां आया और दोनों साथ साथ मॉल के अंदर प्रवेश कर गए अगले कई घंटे उन्होंने मॉल में इधर उधर खूमते हुए धेर सारी शॉपिंग करने में गुजार दिये यूग बेबी मुझे सोरों की भूख लगी है चलो ना कुछ खा कर आते हैं चलो चलते हैं पास में एक अच्छा रेस्टोंट है वहीं चल कर खाते हैं वहां की चिकन तंदूरी फेमस है बहुत ओ वाओ आज मेरा मन भी नॉन वेच खाने काई था चलो चलते हैं चल दी इसी के साथ ही दोनों मॉल से निकल कर पार्किंग के ओर पड़के मॉल से खरीदा हुआ आधा समान डिक्की में और आधा बैक सीट पर जमाने के बाद दोनों कार में बैठे और युग ने कार स्टार्ट करती उनकी मंजिल थी चाइना टाउन रेस्टोरेंट जहां युग अक्सर जाया करता था तुमारी कल की मीटिंग का क्या हुआ? काम बनाया नहीं? मीटिंग? युग पिछले दिन की सारी बाते भूल चुका था लेकिन निकिता के सवाल के तुरंत बाद उसे याद आया कि कल मीटिंग के बहाने से ही वो निकिता से नहीं मिला था ओ हाँ, अरे मैं तो बताने ही बूल गया था मीटिंग अच्छी रही, उमीद से जादा अच्छी आच्छी, काम भी जल्दी हो गया बोलने के साथ ही युग के चेहरे पर अजीब से भाव आ गये जिसे नोटिस का निकिता उसे गौर से देखने लगी युग ने पौरन खुद को नॉर्मल कर लिया और उस सिंगानिया का क्या हाल है? कौन सिंगानिया? वही मनोज सिंगानिया, सिंगानिया गुरूप अफ फार्मेसुटिकल्स का मालिक तुम्हारा सबसे बड़ा राइवल, क्या अभी भी वो तुम्हारे बिजनेस को खतम करना चाहता है? हो तो कबसे यही सपना देख रहा है, मगर उसका यह सपना बस सपना ही रहेगा, वो कभी भी मुझसे आगे नहीं निकल पायेगा जानते हूँ, मैं तो बस यूँ ही पूछ रही थी कोई नहीं, चलो रेस्टोरांट आ गया योग और निकिता बात करने में इसकदर खोई हुए थे कि उन्हें इस बात का रत्ती भर भी एहसास नहीं हुआ कि एक कार मॉल से ही उनका पीछा कर रही थी चाहिना टाउन रेस्टोरेंट आने के बाद दोनो उस रेस्टोरेंट के भीतर प्रुवेश कर गए जो एक ओपन रेस्टोरेंट था अंदर पहुँचकर वो दोनो एक खाली टेबल के दोनो और बैट गए कुछ ही पलो बाद वेटर वहाँ आया दोनों ने अपना ओर्डर दिया जिसके बाद वेटर उनका ओर्डर लेकर किचन की ओर बढ़ गया इधर युग की कार का पीछा कर ही कार से करीब पांच गुंडे सी शकल के आद में उतरे और युग के पांस वाली टेबल पर आखर बैट गए एक वेटर उनका ओर्डर लेने आया जिस उन्होंने बाद में आने को बोल कर वहां से भगा दिया बोलते बोलते अचानक निकिता की नजर पांस की टेबल पर बैठे उन्हीं गुंडों पर पड़ी और वो अपनी ड्रेस से ही करने लगी निकिता की बाद सुनकर युग चौका और फोरान उसकी नजर भी पीछे की और बैठे उन लोगों की और मुड़ गई जिन में से एक अपना फोन निकाल कर निकिता की वीडियो उता रहा था और बाकी चारों हसकर मजे ले रहे थे यह देखकर युग का मा था बुरी तरह ठनका और वो फोरान चेर से उड़कर उन्ट लोगों की और चल पड़ा निकिता ने उसे रोकना चाहा मगर उसने निकिता को वहीं बैठने को कहा जबकि खुद उन लोगों के सामने जाकर खड़ा हो गया और वीडियो उतार रहे शक्त से बोला यूग की बात सुनकर वीडियो उतार रहे उस गुंडे ने नजरें उठाई उसकी बात सुनकर उसके बात की दोस्त दाथ दिखा कर हसने लगे जिस पर वीडियो बना रहे उस शक्स पर छपट पड़ा इधर यूग ने उसकी कॉलर पकड़ी और उस गुंडे के साथ उसके बात की साथ ही भी फौरण अपनी जगा पर खड़े हो गए पल भर भे ही उनके हाथों में चाको और छुरी जैसे खतरनाक हत्यारा गए ये देखकर यूग के माथे पर हलकी से शिकन उभरी उसने फौरण उस गुंडे का कॉनर छोड़ दिया मगर उन लोगों का इरादा खतरनाक लग रहा था वहीं दूसरी और ये द्रिश देखकर निकिता और उस रेस्टरेंट में मौजूद अने लोग बुरी तरह हैरान हो गए निकिता ने एक बार फिर यूग के और बढ़ना चाहा मगर यूग ने इशारे से उसे वहीं रुखने को कहा और खुद उस ने उन गुंडों पर एक एक कर बारी बारी से नसर डाली वो पाच थे और यूग अकेला साथी उनके पास धारदार हत्यार भी थे जबकि यूग निहत था उनके सामने खड़ा था एक पल के लिए यूग का मन हुआ कि वो पीछे हट जाए पर फिर उन गुंडों के रादों को देखकर वो समझ गया कि अब किसी भी कीमत पर वो अपने कदम पीछे नहीं हटा सकता ठीक उसी पल उन पाच गुंडों में से एक ने अपने पास खड़े अपने साथ ही के और देखा उसका इशारा मिलते ही दूसरा था थी चुरी लेकर युग के और बढ़ चला बहुत चर्वी है ना तेरे मैं रुक रुकाज मेरी ये चुरी तेरी सारी चर्वी निकाल रेगी बोलने के साथ ही उसने अपना चुरी वाला हाद खुमाया मगर एन वक्त पर युग ने कदम पीछे कर खुद को बचा लिया ये देखकर वो गुंडा बुरी तरा भड़क उठा भड़कने के साथ ही उसने कुस्से में एक लातकस कर युग की पेट में मारी युग धकका खाते हुए कुछ कदम पीछे चला गया और एक टेबल से जाठकराया उस टककर के बाद वो अपना संतुलन खोकर जमीन पर गिर पड़ा युग? निकिता चीखी जिस पर गुंडे ने एक नसर उस पर डाली और फिर दात पीसता हुआ छुरी लेकर फर्ष पर पड़ी युग की ओर पड़ गया फर्ष पर गिरे युग को मानो साफ सुंगया वो जानता था कि अब उसका बचना नामुम्किन है उसकी मौत के साथ ही शाश्वत से किया हुआ उसका कॉंट्रेक्ट भी खत्म हो जाने वाला था वो चाहकर भी अब कुछ नहीं कर सकता था तो क्या युग सच में मारा जाएगा अगर ऐसा हुआ तो फिर शाश्वत से हुए उस कॉंट्रेक्ट को कौन पूरा करेगा दर्जनों लोगों के बीच युग उस रेस्टोरेंट के फर्ष पर पड़ा था जहां पर एक और उसकी मंगेतर निक्ता मदद की आस लगाए इधर उधर देख चेक चिलना रही थी वह इन पाचों में से एक गुंडा तेज धारदार चुरी लिए युग की और पर रहा था सब सास रोके वो द्रिशित एक रहे थे कि तभी आजानक युग ने अपनी आखे बंद की और पूरी ताकत से चिला कर शाश्वत को पुकार उठा युग को जरा भी एहसास नहीं था कि उसने उस पल में क्यों शाश्वत को पुकारा लेकिन उसे फुकारने के बाद उसने मौत के डर से अपनी आखे बंद कर ली वो इंतजार करने लगा कि कब वो गुंडा उस पर हमला करेगा लेकिन कुछ पल गुजर जाने के बाद भी जब उस पर कोई हमला नहीं हुआ तो चौक कर उसने अपनी आँखें खोरी और हैरान रह गया वो उस वक्त रेसुरेंट में रही बलकि नर्क में था खीक शाश्वत के सामने मैं मैं वापस नर्क में कैसे आ गया कई कई में फिर से मर तो नहीं गया अभी तक तो नहीं पर जल्दी मरने वाले हो वैसे तुमने मुझे क्यों पुकारा क्यों पुकारा से क्या मतलब है क्या तुम मेरी मदद नहीं करोगे भला मैं तुम्हारी मदद क्यों करूंगा शाश्वत के मूँ से इस तरहा का दो टूक चावब सुनकर योग हैरान होकर उसे बुरी तरह घूरने रगा इतना कहकर योग शाश्वत का चेहरा देखने लगा जिसके चेहरे पर सोच के भाव नजर आ रहे थे तुम्हारी बात में दम तो है। तुम्हारी मौत से जादा फाइदा मुझे तुम्हारे जीने से होगा। तीक है। फिर मैं तुम्हारी मदद करूँगा। बोलते बोलते शाश्वत एक आएक उठ खड़ा हुआ और युग के कुछ समझने से पहले ही उसने हाथ उठा कर चुटकी बजाए। अगले ही पल सब कुछ बदल गया। और वे किसी बेहत अंधिरी जगा पर खड़े थे जहां पत्रीली और उबढ़ खाबड जमीन पर सपेद चांक से एक अजीब गोलाकार आकृती बनी हुई थी। ये ये हम कहां। बुरी तरह हैरान युग ने शाश्वत से कुछ पूछने की कोशिश की पर तभी उसने एक बार फिर चुटकी बजाई। इस बार उसके हाथ में एक चांदी की गिलास आ गई। शाश्वत ने गिलास वाला हाथ हवा में उपर उठा कर किसी अजीब सी भाशा में कोई मंत्र बोलना शुरू किया। फिर कुछ ही पलो बाद उसने वो गिलास नीचे किया और अपनी एक उंगली काट कर अपने खून की कुछ बूंदे उस गिलास में गिरा दी। ये सब कुछ गौण से देख रहे हैं युक के मन में भयंकर उथल पुथल मची हुई थी। लो इसे पीलो। क्या पीलो? मगर इसमें तो तुम्हारा खून मिला हुआ है। इसलिए तो कह रहा हूँ पीलो इसे। ये प्योर डीमन ब्लाद है। कुछ पल में ये तुम्हें दाकतवर बना देगा। उसके बाद तुम उन नमूनों को अच्छा सबक सिखा सकते हो। युग ने असमंजस भरी नजरों से उस गिलास को देखा और फिर जटके से उसे लेकर एक सास में उसमें मौजूद खून की हर एक बूंद को गटक गया। इसका स्वाद कितना कड़वा है। तो तुम्हें क्या लगा। मैं तुम्हें खोल्ड रिंग पिलाऊंगा। डीमन ब्लड का स्वाद ऐसा ही होता है। अब तुम जा सकते हो। ठीक है। युग ने अपनी पल के जपकाई और अगले ही पल वो वापस उसी रेस्टोरेंट में पहुँच गया जहां वो गुंडा उस पर हमला करने जा रहा था। मगर इस बार युग तैयार था। इससे पहले कि वो गुंडा फर्ष पर पड़े युग को कोई नुकसान पहुँचा था। युग ने एक जोरदार केक उसकी टांगो पर मारी। और एक तेज आवास के साथ उसका टकना एक ही जटके में तूट कया। होटो से जबरदस कराह निकालता हुआ वो गुंडा दूर जागिरा और बुरी तरह से छटपटाने लगा। अपने साथी की ये हालत देखकर दो और गुंडे गुसे में युग की तरफ दोड़े। बगर तब तक युग खड़ा हो चुका था। उसने अपने दोनों हाथों से एक साथ तेजी से उन दोनों को एक जोरदार पंच मारा। एक ही घुंसे में दोनों चलकर कई फीद दूर जाकि रहे। एक गुंडा कुरसी पर और दूसरा एक टेबल पर। ऐसा होते ही वो कुरसी और वो टेबल दोनों एक साथ तूट गए। अचानक बदले इस नजारेने निकिता के साथ साथ वहां मौझूद बाकी सारे लोगों को हैरान कर दिया था। उधर अपने तीनों साथियों की ऐसी हालत देख बाकी बचे दोनों गुंडों ने एक दूस हो गए। ठीक उसी पल पुलिस जीब के सारेन की आवास ही कुई न लगी। कुछी तेर में पुलिस वहां पहुंच गई जिने रेस्टोरेंट के मैनेजर ने बुलाया था। वो मैनेजर युक को अच्छी तरह पहचानता था। इसलिए उसने युक की बजाएं सीधे उन गुंडों की और इशाना करते हुए कहा जो हमारे रेस्टोरों में घुसकर मारा मारी और तोड़ फोड़ कर रहे हैं। मैनेजर के कहने पर कुछ पुलिस कर्मियों ने तेज से आगे बढ़कर उन गुंडों को हिरासत में ले लिया और फिर वो मैनेजर युक की और बुड कोई बात नहीं सर आप सेफ हैं हमारे लिए यही सबसे जरूरी है आप बैठिये मैं आपका और बैजवाता ओके वो मैनेजर चला गया और युग निकिता के साथ वापस अपनी टेबल के पास बैठ गया सबकी नजरे युग पर टिकी हुई थी और ये बात युग भी साफ साफ महसूस कर रहा था थोड़ी देर में उनका खाना आ गया युग की बात सुनकर निकिता जो खुद को संभाल चुकी थी उसे अजीब सी नजरों से खूडने लगी पर उसने उससे कुछ कहा नहीं दोनों ने चुपचाब अपना खाना खत्म किया और घर की ओर चल पड़े युग उस समय कार ड्राइब कर रहा था बीच बीच में उसकी नजर निकिता पर भी जा रही थी जो काफी देर से उसे घूर रही थी क्या हुआ ऐसे क्या देख रही हो अब तो मुझे राज और डीके से बात करनी ही पड़ेगी क्या हुआ तुम फिर से क्या सोचने लग गई कुछ नहीं बाबा लो तुमारा घर आ गया युग की बात सुनकर निकिता चौक गई और उसने पलट कर कार की विंडो से बाहर देखा तो पाया कार ठीक उसके बंगले के गेट पर बाहर खड़ी थी निकिता तुरंत कार से बाहर निकलाई बाहर आते ही उसने युग से कहा अंदर नहीं आओगे मम्मी पापा से मिल लेते उसकी बात सुनकर युग ने पलभर सोचा और फिर कार से उतरने को हुआ कि तभी उसके फोन की घंटी वज़ उठी उसने मुबाइल फोन बाहर निकाला और देखा तो किसी अन्नोन नमबर से कॉल था हलो रादे रादे मलोतरा साब इंस्पेक्टर हुद है बोल रहा इंस्पेक्टर आप? आज मुझे कैसे कॉल कर लिया आपने? के करूँ सरकार? मारे जरा नहीं गया इसलिए कॉल कर लिया कोई जरूरी काम? बहुत जरूरी सरकार, बहुत जरूरी बुझे तना समझ लो कि मारी जान अटकी बड़ी है आप से पाने के लिए जान अटकी है? पहले मत बुझाईए इंस्पेक्टर सीधे सीधे बताईए क्या जरूरी काम है आपको मुझे बता देवेंगे सरकार पहले आप धाने में तो शरीफ तो ले आओ इंस्पेक्टर आखिर बात क्या है? हुआ क्या है? जा बाड़ा का पूरी बात जान कर मने है युग सक्पका उठा उसे दबी आवाज में ओके बोलकर कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया फिर वो पास खड़ी निकिता के और मुड़ा जिसके मन में धेरो सवाल थे निकिता के कुछ कहने से पहले ही युग ने कार आगे बढ़ा दी निकिता बस युग को जाते हुए देखती रही उसके मन में भैंकर उथल पुथल मची हुई थी क्या निकिता कभी युग की जिंदगी में जल रहे तूफान के बारे में जान पाएगी डिमन बलड युग की जिंदगी में कैसे बदलाव लाएगा जानने के लिए सुने नर्क के भयानक मंजर से आपको रूबरू करवा थी इस कहानी का अगला भाग